सो सॉरी बच्चों, बट ये रियलिटी है, ये ट्रुथ है कि जो रीनीट है ना वो तो कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा। और ये बात मैं हवा में नहीं कह रहा हूँ, मेरे घर पे भी हमारे कुछ लॉयर्स आए थे और हम लोगों ने वो पुरानी जो केस है, जो जजमेंट है 2015 वाली रीनीट कैसे कंडक्ट कराया गया था, उन सभी के ऊपर स्टडी करने के बाद इसके ऊपर अभी हम लोग आ रहे हैं कि भाई नीट 24 का जो रीनीट है वो क्यों नहीं होगा। और ये एनटीए का बहुत एक सोचा समझा एक ट्रैप है, ऐसा हमें लग रहा है। ऐसा मुझे क्यों लग रहा है? देखो, एनटीए ने रिजल्ट को पब्लिश किया है, अभी रिजल्ट पब्लिश करने के बाद वो डीजीएचएस को दे देगा, जो कि आपकी काउंसलिंग के प्रोसेस को बाद में इनिशिएट कर देंगे और ये फटाफट जो है काउंसलिंग आपका शुरू करवा देंगे। और एनटीए अभी तक इसमें रिप्लाई नहीं दे रहा है, सिर्फ एक रिप्लाई आया नॉर्मलाइजेशन को लेकर, उसके बाद दो दिन हो गया बट कुछ रिप्लाई नहीं आया। अब देखो जी, अगर हमें रीनीट कंडक्ट करवाना है, what is the way of conduction of re NEET? अगर मुझे रीनीट कंडक्ट कराना है, हमारे पास दो तरीके होते हैं। पहला तरीका होता है कि कोर्ट, कि हाई कोर्ट जो है इसमें सामने से आके इंटरवेंशन करे और बाद में हमारे पास सुप्रीम कोर्ट आके सामने से इंटरवेंशन करे और इसके ऊपर एक जजमेंट पास करे, ओके, बहुत फटाफट इसके ऊपर सुनवाई किया जाए और इसके ऊपर कुछ ऑर्डर पास किया जाए। सेकेंड होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या भारत सरकार जो है वो आपका रिस्पॉन्सिबल होता है इसके लिए। यार हम लोग ये कह सकते हैं कि for now government of India से अपन कोई उम्मीद अभी नहीं रख सकते हैं। The reason is what, मैं आपको बताता हूँ, because government of India अभी अभी जस्ट न्यू एक आपका इलेक्शन हुआ है, अभी सरकार बन रहा है, अलग अलग मंत्रालय भी बढ़ रहा है, किसको कौन सा मंत्रालय चलेगा उसमें अब एक महीना जाने वाला है। और उस एक महीने के इस ट्रैप के अंदर, इसी इलेक्शन के ट्रैप में रिजल्ट भी आउट हुआ था, इसी एक महीने के ट्रैप में वो लोग क्या करेंगे, मंत्रालय बनते बनते तक आपका जो रिजल्ट है वो एमसीसी को देकर काउंसलिंग का प्रोसेस भी शुरू करवा सकते हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसमें यहाँ पे उतना इन्वॉल्व अभी नहीं होगी। रही बात बच्चों सुप्रीम कोर्ट को लेकर है, यार सुप्रीम कोर्ट में पहले केस फाइल होगा आपका, रिट पिटीशन फाइल होगा। रिट पिटीशन जो फाइल होता है वो आपका आर्टिकल 32 के अंडर, मतलब जितनी मेरी जानकारी जो हमारी बात चल रही थी उसके अंडर होगा। और ये पूरा it will take around अपना सेवन डेज, मैं मिनिमम बात कर रहा हूं ये सेवन डेज, अगर बहुत स्पीड में गए तो, या तुम्हारा एक मंथ जा सकता है, मतलब तीस दिन, ओके, थर्टी डेज, जिसमें कोर्ट जो है हवा में बात नहीं करेगी। और अगर आपको याद होगा तो अभी कुछ दिनों पहले सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो पिटीशन भी खारिज किया था कि भाई हम जो है पेपर के रिजल्ट पर होल्ड नहीं लाने देंगे, हम होल्ड नहीं होने देंगे आपका रिजल्ट, रिजल्ट आपका एनटीए जो है वो डिक्लेयर करेगा, हम जो आपकी सुनवाई वो बाद में करेंगे। ये तुमको ही पता है, मेरे को ही पता है कि पेपर लीक हुआ था, और ये अपन हवा में नहीं कह रहे क्योंकि बिहार सरकार की जो एफआईआर है वो झूठ नहीं हो सकती, जो कि ऑनलाइन अवेलेबल है। उन्होंने माना है कि चार तारीख को जो है पेपर वो बच्चों को रटवाया गया था, फिर बाद में क्या हुआ बच्चों कि पेपर को जलाया गया, उसका भी एविडेंस अवेलेबल है। बट यही बात आपका जो एनटीए है ना वो मान नहीं रही है, एनटीए कह रही है कि नहीं हमने फेयर कंडक्शन एग्जामिनेशन का करवाया है, ठीक है। तो यही दो मेजर तथ्य है जिससे कि जो रीनीट है ना वो पॉसिबल नहीं है। बट क्या चीज पॉसिबल है, इसका सॉल्यूशन क्या है? यार देखो, अगर तुम देखोगे तो रिजल्ट में आपके स्कैम हुआ है, रिजल्ट आपका पूरा स्कैम से भरा पड़ा है।
ओके, हमारा जो भी बदलाव होगा ना वो इस एंगल पे आपका बदलाव होगा जी। इन्होंने क्या किया बच्चों, रिजल्ट आपका नॉर्मलाइजेशन रूल को बनाया गया है, इन्होंने नॉर्मलाइजेशन को यूज किया और आपका रिजल्ट पब्लिश किया है। हमारी एनटीए से दरख्वास्त है ओके कि भाई तुम इस नॉर्मलाइजेशन को तुम हटा दो और तुम किसी भी ग्रेस मार्क्स को कंसिडर मत करो। अगर तुमको मैं बताऊं, सच बताता हूं ओके, अब ना बहुत सारे एजुकेटर से मेरी बात की, अगर ग्रेस मार्क्स अगर वो हटाते हैं तो जो कट ऑफ है ना अपने औकात पे आ जाएगा, वही 620 630 के अंदर में फटाक से गिर जाएगा। अगर ये ग्रेस मार्क्स जैसे हटता है तो अभी के लिए जो हमारा मोटिव है, देखो अभी सभी लोग है ना सिंपैथी गेन कर रहे हैं तुमको इस ट्रैप, क्योंकि तुम्हारे मेंटल हेल्थ से अभी खेला जा रहा है। देखो तुमको ये मान के चलना है एनटीए कुछ भी करेगी, अगर हम इतना मेहनत कर रहे हैं, हमने आरटीआई फाइल किया है, पिटिशन डाला है, तो एनटीए आपका इस लेवल पे ही काम करेगा कि भाई वो ग्रेस मार्क्स को हटा के रीपब्लिश करेगा रिजल्ट को, ये काम कर सकता है। रही बात सीबीआई इंक्वायरी और कोर्ट का, तो इसकी chances are very very low. तो यार तुम ना मतलब ये समझ के चलो यार रीनीट का तो पॉसिबिलिटी बहुत कम है, बट यार ये चीज आपका हो सकता है यार। ओके, अब ये कैसे हो सकता है जी, तो इसके लिए आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं, अपने एंगल से कुछ नहीं। आप लोगों ने अपने फॉर्म सबमिशन दे दिए, अभी सारी हमारी जिम्मेदारी होती है इसको हम लोग आगे कैसे लेकर जाते हैं, और बहुत सारे लोग भी सामने आए हैं और अब ये मीडिया के मेन फेज में आ चुका है। ओके, और इसके ऊपर अब जो अथॉरिटीज है ना, एनटीए जो है ना, कहीं ना कहीं रीवैल्यूएशन के बारे में सोचेगी और मुझे ऐसा लग रहा है कि वो कर देंगे, क्योंकि उन्होंने जो जजमेंट पास किया हुआ है वो कि क्लैट के एग्जाम का एग्जाम्पल देखे तो बहुत सारे लोग इसमें नाराज हैं। तो यहाँ पे अगर सरकार से भी अगर प्रेशर आए तो ये चीज इस लेवल पे काम हो सकता है, बढ़िया रीनीट के ऊपर काम तो नहीं हो सकता है, क्योंकि आप समझ सकते हो इसके लिए। बट हम तुम्हारे साथ हैं, कुछ भी मेजर चेंजेस आएगा और ये हमारे लॉयर्स के द्वारा बताया गया सारी चीजें, हम हवा में बच्चों कुछ भी बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो तुम थोड़ा यकीन करना, क्योंकि मैं तुमको ना रियलिटी से रूबरू करवाना चाहता हूँ। मैं तुम्हारी सिंपैथी गेन करके मैंने इसका कॉल रिकॉर्डिंग सुना दिया उसका। देखो यार, हम आज डिजिटल एरा में भाई हमारे सरकार को मतलब पॉलिटिशियंस को नचवा दे रहे हैं लोग, तो मतलब डिजिटल एविडेंस को है ना, मतलब उतना प्रायोरिटी पर है ना कोर्ट भी नहीं मानेगी यार, तुम समझ रहे हो। अगर मैं टेलीग्राम का अगर वो वीडियो लेकर जाऊंगा कोर्ट के सामने तो बोल देगी कि भाई मैनिपुलेट हो सकता है। लेकिन यहाँ पे अच्छी बात है ना कि बिहार सरकार ने वो जले हुए पेपर को कलेक्ट किया हुआ है, तो वो एफ आई आर कॉपीज हमारे लिए गुड है। तो वो रिकंडक्शन अब कब होगा, क्योंकि देखो विद इन अ वीक तुम्हारा काउंसलिंग जो है वो शुरू हो जाएगा बच्चों, ठीक है। तो ये मेरी कहना है, तुम्हारा क्या राय है जरूर से आप लोग कमेंट में बताइएगा। और मैं जानता हूँ कि तुम किस हालत में हो, यू वोंट बिलीव, मैं भी दो दिन से क्लासेस नहीं लिया हूँ यार, अरे तुम प्लस वालों को पूछ सकते हो, मैं भी दो दिन से क्लासेस नहीं लिया हूँ, मैं उतना ही मेंटली डिस्टर्ब हूँ यार, ओके, क्योंकि मैं मेरे को पता ना कि मैं कितना मेहनत किया था बच्चों के लिए यार, ठीक है। तो कुछ भी दिक्कत है हमें कमेंट में बताइएगा, हम आपके साथ हरदम रहेंगे बच्चों। All the best, thank you, जय हिंद, बाय बाय।